नमस्कार, मैं हूँ शिखरदीप और आप देख रहे हैं gbn24। Chhattisgarh उन राज्यों में से है जहाँ कांग्रेस की सरकार है और भाजपा वहाँ पर सेंध लगाने की पूरी कोशिश कर रही है। Chhattisgarh में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने वाला है और ऐसे में सभी पार्टियाँ जी तोड़ मेहनत कर रही हैं। बयानबाजी तेज हो गई है, लिस्ट आ गई है, तो देखना यह होगा कि क्या कांग्रेस बचा पाएगी Chhattisgarh.
Chhattisgarh विधानसभा चुनाव 2023 प्रथम चरण 7 नवंबर को 20 विधानसभा क्षेत्र में मतदान होगा। नाम वापसी की अंतिम तिथि 23 अक्टूबर। पश्चात 223 प्रत्याशी मैदान में 30 प्रत्याशियों ने अपना नाम वापस लिया है, जबकि दो सौ तिरानवे प्रत्याशियों ने नामांकन जमा किया था। नामांकन जांच में 40 नामांकन निरस्त पाए गए। प्रथम चरण के 20 विधानसभा क्षेत्र में सबसे ज्यादा 29 प्रत्याशी राजनांदगांव विधानसभा के हैं, जहां भाजपा से Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह प्रत्याशी हैं। कांग्रेस ने यहां से गिरीश देवांगन को प्रत्याशी बनाया है, जबकि सबसे कम सात प्रत्याशी बस्तर क्षेत्र के चित्रकूट विधानसभा से हैं। कांग्रेस पार्टी ने Chhattisgarh के सभी 90 विधानसभा के लिए अपने प्रत्याशियों की घोषणा की है। भाजपा ने अपने चार प्रत्याशियों की घोषणा अभी तक नहीं की। प्रमुख पार्टियों भारतीय जनता पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अभी तक जारी नहीं किए हैं अपने चुनाव की घोषणा पत्र। दोनों ही पार्टियाँ एक दूसरे के घोषणा पत्र का इंतजार कर रही हैं। वर्तमान में 22 विधायकों के टिकट कटे हैं। वर्तमान में कांग्रेस के इकहत्तर विधायक एवं भाजपा के 15 विधायक तथा बसपा के दो विधायक हैं। मतदाताओं को प्रलोभित एवं रिझाने के लिए कांग्रेस ने चला है कर्ज माफी का दांव। पिछले चुनाव में कांग्रेस को जिताने में पार्टी के घोषणा पत्र की बड़ी भूमिका रही थी, जिसमें कर्ज माफी एवं धान की खरीदी 2500 प्रति क्विंटल का कांग्रेस को मिला था लाभ। दोनों प्रमुख पार्टियों के राष्ट्रीय नेता Chhattisgarh में बड़ी सभाएं कर रहे हैं। क्या बसपा एवं जनता जोगी कांग्रेस बचा पाएंगे अपनी अपनी सीटें? आम आदमी पार्टी 10 संकल्प के साथ आधे से अधिक सीट पर उतर रहे हैं अपने प्रत्याशी। दूसरे चरण के मतदान 17 नवंबर के लिए नामांकन की प्रक्रिया होगी प्रारंभ। आने वाले दिनों में भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों के स्टार प्रचारक Chhattisgarh के दौरे पर रहेंगे। क्या कांग्रेस राज्य में अपनी सरकार बरकरार रख पाएगी या बीजेपी राज्य के सत्ता में काबिज हो जाएगी? इसका फैसला होगा 3 दिसंबर को, जब वोटिंग मशीन में बंद प्रत्यक्षों के भाग्य खुलेगा और मतगणना होगी। Chhattisgarh का बस्तर क्षेत्र अति संवेदन क्षेत्र है एवं नक्सली सक्रियता एवं गतिविधियां चुनाव के समय यहां ज्यादा हो जाती हैं। इस चुनाव में भी उनका असर देखने को मिलेगा। बस्तर के अंदरूनी इलाके में उनके द्वारा चुनाव बहिष्कार तथा भाजपा को मार भगाओ की बातें की जा रही हैं, वहीं कांग्रेस का विरोध भी कर रहे हैं। मोहला मानपुर चौकी जिले के भाजपा कार्यकर्ता बिरजू ताराम की गत दिनों नक्सलियों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसकी जिम्मेदारी माओवादियों ने लेते हुए अंदरूनी इलाके में पर्चा फेंका है, जिसमें धमकी दी गई है कि वोट डालने वालों का भी यही हाल होगा।
अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे gbn24।